बिहार में S TET परीक्षा 28 जनवरी 2020 को S TET परीक्षा होने जा रही है। ऐसे में 17 जनवरी 2020 को ADMIT CARD जारी किया गया, पर अभी भी बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जिन्होंने अपना ADMIT CARD डाउनलोड नहीं किया और समस्याओं से ग्रसित हैं। ऐसे में अभ्यर्थी कई समस्याओं से रूबरू हो रहे हैं, जिसमें सबसे बड़ी समस्या है इनवैलिड यूज़र आईडी का। एप्लीकेशन नंबर गलत बताने के कारण बहुत सारे अभ्यर्थियों का ADMIT CARD डाउनलोड नहीं हो पा रहा है। अभ्यर्थी परेशान है कि आखिर गलती हो कहाँ रही है, पर हम आपको विश्लेषित कर दें कई तरह की समस्याओं के कारण ऐसा हो रहा है। सबसे पहले सर्वर बहुत स्लो चल रहा है। दूसरा, अभ्यर्थी अपना यूज़र आईडी सही नहीं लिख पा रहे हैं, जिस कारण से इनवैलिड यूज़र आईडी लिखा हुआ संदेश पा रहे हैं और अभ्यर्थी अपना ADMIT CARD डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं। ऐसे में शिक्षा सुधार रोजगार आपको आज कई बातों से अवगत कराएगा जिससे आप ADMIT CARD डाउनलोड कर पाएंगे। पहली बात, बहुत सारे अभ्यर्थी यूज़र आईडी में बहुत सारी त्रुटियां करते हैं, जिस कारण से इनवैलिड यूज़र आईडी का मैसेज आता है। आप सही तरीके से अपना एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ लिखें जिससे ये समस्या उत्पन्न ना हो। दूसरी बड़ी बात है, बहुत सारे अभ्यर्थी गलत तरीके से फॉर्म भरने के कारण ADMIT CARD से वंचित है। बहुत सारे अभ्यर्थियों का एक पेपर में ADMIT CARD दिखा रहा है, दूसरे पेपर में नहीं दिखा रहा। ऐसे में समस्या ये है कि सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन में बहुत सारे अभ्यर्थियों ने त्रुटि की है। ऐसे में ADMIT CARD वेबसाइट पर अपलोड उनको नहीं मिल पा रहा है। इसके अलावा अन्य समस्याओं में हम आपको बता दें कि सर्वर बहुत स्लो है, जिस कारण अभ्यर्थियों को बार-बार सर्वर एरर का मैसेज भी आता है। ऐसे में करना क्या चाहिए और ADMIT CARD डाउनलोड करने में क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए, ये भी आप जान लें। आप अपना एप्लीकेशन नंबर सही तरीके से फीड करें, साथ में अपना डेट ऑफ बर्थ भी सावधानी से डालें। कैप्शन कोड, कैप्शन कोड के बारे में हम बताएंगे। कैप्शन कोड 4-5 डिजिट का एक नंबर होता है जिसको आपको फिल करना होता है स्क्रीन से देखकर, उसको भी आप सही तरीके से डालने की कोशिश करें। आइए हम आपको बताने की कोशिश करते हैं कि आप कैसे अपना ADMIT CARD डाउनलोड कर सकते हैं और इसके बाद भी कोई समस्या हो तो इस वीडियो के लास्ट में एक व्हाट्सएप नंबर है जिस पर आप मैसेज करके अपनी समस्या को हमें बता सकते हैं। सबसे पहले आप वेबसाइट का नाम ठीक से देख लें, W W W dot B S E B S TET दो हज़ार उन्नीस डॉट इन, ये है वेबसाइट का नाम। इसको सही तरीके से फीड करें। बहुत सारे फेक वेबसाइट भी बाज़ार में घूम रहे हैं। इसके अलावा आप ब्राउज़र का सही इस्तेमाल करें। आपके मोबाइल में जो भी ब्राउज़र है उस ब्राउज़र को आप ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद आप कुछ ऐसा पेज पाएंगे। ऊपर एड्रेस बार में आप वेबसाइट का नाम फीड करेंगे। जैसे ही आप वेबसाइट का नाम डालेंगे आप सर्च करेंगे, गो करेंगे, इसके बाद आप ऐसा कुछ पेज पाएंगे। आप देख सकते हैं ये B S B S TET 2019 का पहला पेज है। आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे और नीचे आपको ADMIT CARD डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलेगा। आप क्लिक करेंगे, आपके स्क्रीन पर कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा। आप अब यहाँ पर application number, date of birth और कैप्शन कोड आप देख सकते हैं। कैप्शन कोड क्या है, D T X M B A, ये कैपिटल में है तो आपको कैपिटल में लिखना होगा, स्मॉल में है तो स्मॉल में लिखना होगा। कैप्शन कोड लिखने में कोई भी गलती ना करें। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे आपको आपका ADMIT CARD नज़र आएगा। पर इन सभी गतिविधियों को प्रोसेस होने में आपको एक से डेढ़ मिनट का वक्त लग सकता है। ऐसे में अभ्यर्थी घबराए नहीं और पेज को रिफ्रेश ना करें। इसके बाद आपके स्क्रीन पर आपका ADMIT CARD आपको नज़र आएगा। इसके बाद भी अगर आप ADMIT CARD नहीं डाउनलोड कर पा रहे हैं तो आप स्क्रीन पर दिए हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर सकते हैं। ये B S E B board Patna का हेल्पलाइन नंबर है। S TET परीक्षा संबंधित आप इस पर संपर्क कर अपनी समस्या को बता सकते हैं। प्रातः 10 बजे से संध्या 6 बजे तक ये हेल्पलाइन नंबर खुला रहता है। आप इस पर संपर्क कर सकते हैं और अधिकारियों से बात कर अपनी समस्या बता सकते हैं। इस हेल्पलाइन संबंधित एक विस्तृत वीडियो हमने बना रखा है। आप शिक्षा सुधार रोजगार चैनल के जो भी वीडियो है उसमें आप ढूंढ कर देख सकते हैं अगर आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए तो। इसके अलावा हमारा संपर्क सूत्र, व्हाट्सएप संपर्क सूत्र, इस पर आप कॉल ना करें, इस पर आप व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। आप अपनी समस्या हमें व्हाट्सएप करें, हमसे जितना बन पाएगा हम आपकी सहायता करने की पूरी कोशिश करेंगे। आपके स्क्रीन पर जो नंबर है वो व्हाट्सएप नंबर है, इस पर कॉल ना करें, व्हाट्सएप मैसेज करें। आपसे एक शिकायत है, आप वीडियो तो ज़रूर देखते हैं पर ना लाइक करते हैं, ना डिसलाइक करते हैं, ना कोई कमेंट करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, ना पसंद आए तो डिसलाइक करें। कमेंट में अपने विचार तो ज़रूर से ज़रूर लिखें। आप सभी से ये निवेदन है, आप वीडियो में खोने के बाद भूल जाते हैं, कृपया करके लाइक, डिसलाइक या कमेंट ज़रूर करें वीडियो पर। इससे आगे हम अपने कार्य को और बेहतर कर पाते हैं। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, साथ देने के लिए। शिक्षा सुधार रोजगार, हर कदम आपके साथ। शिक्षा में सुधार हो, सभी के पास रोजगार हो।